और अब आगे का अध्याय। अध्याय दो के भाग सैंतीस का शेष भाग। बिलवा मंगल का मंचन तभी समाप्त हुआ था और गिरीश घोष की मंडली तथा उनके मित्र मंच पर एकत्रित हो गए थे। तभी गिरीश घोष हमारे नरेन को पकड़कर वहीं ले आया और बोला, मैंने तुम्हें नाटक दिखाया, तुम हमें गीत सुनाओ। आपने देखा ही है, गाने का आग्रह करने पर नरेन कभी मना नहीं करते, बड़ी तत्परता से गाने लगते हैं। गिरीश ने इन्हें मंच पर बैठा दिया, जहाँ उनकी मंडली की अभिनेत्रियाँ इधर उधर बैठी सुस्ता रही थीं। नरेन ने तानपुरा साधा और गाने लगे। गाते ही जैसे वो योग तक जा पहुँचे, मंच पर इधर उधर अस्त व्यस्त बैठी हुई अभिनेत्रियाँ कुछ अटपटा महसूस कर अचकचाकर उठ खड़ी हुईं और दूर चली गईं। गिरीश घोष ने उनकी परेशानी देखी, उसका कारण उसकी समझ में नहीं आया, किंतु दो भजनों के पश्चात वो नरेंद्र को वहाँ से उठा ले गया ताकि उसकी अभिनेत्रियाँ कुछ सहज हो सकें। अगले दिन जब उसने उन अभिनेत्रियों की परेशानी का कारण पूछा तो उन्होंने उसे उपालंब देते हुए कहा, हम हल्के चरित्र की साधारण नाचने गाने वाली लड़कियाँ हैं। आपने एक ऐसे साधक को हमारे निकट ला बैठाया जिसकी छाया से भी हम मलिन हैं। उसकी सात्विकता के निकट जाने का हमारा साहस ही नहीं हो सकता। हाँ, इसमें कोई संदेह नहीं कि नरेंद्र का संगीत तपोभूमि की सृष्टि कर देता है। माँ, आप भी किसकी बातों में आ गई? स्वामी कुछ संकुचित होते हुए बोले, गंगाधर तो लबाड़िया है। अच्छा माँ, अब हमें अनुमति दीजिए। यदि मैं सफल हुआ, यदि मैं सच्चा मनुष्य बनकर लौटा, तभी आऊँगा, नहीं तो ये अंतिम दर्शन है। क्या कह रहे हो पुत्र? श्री माँ बोली, ये कैसी बात? नहीं माँ, आपके आशीर्वाद से सफल होकर शीघ्र लौटूँगा। स्वामी मुस्कुराए। ज्ञान लाभ और कार्य सिद्धि के पश्चात शीघ्र लौटो पुत्र। श्री माँ ने आशीर्वाद दिया। अपनी माँ से मिलने अपने घर कब आओगे? निमिष भर के लिए स्वामी जैसे अवाक रह गए। फिर बोले, मेरी माँ तो बस आप हैं माँ, और किसी माँ का कोई काम नहीं। श्री माँ की आँखों में अश्रु आ गए। पल्लू से आँसू पोंछकर उन्होंने अखंडानंद की ओर देखा। पुत्र गंगा, मैं अपना, हम सबका सर्वस्व तुम्हारे हाथों में सौंप रही हूँ। इसका ध्यान रखना। तुमने पहाड़ों की यात्राएँ की हैं, तुम अधिक अनुभवी हो, इसके खाने पीने का ध्यान रखना। स्वामी और अखंडानंद ने श्री माँ को साष्टांग प्रणाम किया और उठकर चले गए।